अध्याय 16 लोकतंत्र एवं सामाजिक आंदोलन पिछले अध्याओं में हमने भारती लोकतंत्रिक और लोकतंत्रिक शासन विवस्था में आम वेक्तियों के भागिदारी को समझने का प्रयास किया इस अध्याय में लोगतंत्र में जन आंदोलनों की भूमिका को समझने का प्रयास करेंगे कुछ जन आंदोलनों के अध्यन दोरा हम ऐसे सवालों का जवाब खोजेंगे जन आंदोलन क्या होता है? लोगतंत्र में जन आंदोलनों की क्या भूमिका होती है? 16.1 सामाजिक आंदोलनों की अवधारना एवं परिप्रेक्ष पिछले अध्याय में हमने लोकतंत्र में आम वेक्ती यानी हमारी अपनी भागीदारी के बारे में जानने की कोशिस की हमने देखा कि लोकतंत्र में अलग-अलग माध्यमू से शासन में भागीदारी की वेवस्ता की जाती है हमने यह भी देखा कि लोकतंत्र में भागीदारी के लिए वेस्क मतदान निश्चितायू के बाद सभी नागरिकों को वोट डालने का अधिकार सक्रिय दबावसमू और मेडिया की भूमिका महत्वपून होती है लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि लोकतंत्रिक शासन वेवस्ता में जनसे भागीदा के इन साधनों के अलावा भी भागीदारी के कोई अन्यप्रकार हो सकते हैं आमतोर पर एक लोगतांत्रिक शासन व्यवस्था में शासन द्वारा ही मतदान अपनी बात बोलने की स्वतंत्रता, समूव बनाने की स्वतंत्रता आधी अधिकार व्यक्तियों को दिये जाते हैं। लेकिन एक लोगतांत्रिक शासन विवस्था की मजबूती इसी में हैं कि उसमें लगातार ऐसे और साधन प्रयोग किये जाते हैं जो शासन के नागरिकों के भागीदारी को बढ़ाते हैं या शासन को विभिन सामाजिक तबकों के हित में कारे करने के लिए प्रेरित करते हैं सामाजिक आंदोलन किसी देश ये समाज में किसी समूध वारा अपनी मागों के लिए मिलकर किया गया प्रयास होता है 6.1.1 नियमगिरी में डोंगरिया कोंडाओ का आंदोलन 36 गड के पूरु में ओडीशा राज है यहां नियमगिरी नाम की एक पहाड़ी है जिसमें बाकसाइट एल्मूनियम एस्क का भंडार है राजी सरकार ने इसके खनन के लिए एक कमपनी से 2004 में करार किया था यह एक वन निचेत्र था इसलिए यहां खनन के लिए वन विभाग की अनुमती जरूरी थी कमपनी ने सभी आवशक अनुमती प्राप्त कर ली 27 जनवरी 2009 का दिन था कमपनी की मशीन ने खनन प्रारंब करने के लिए पहुँच चुके थी लेकिन उसी दिन सुभा से ही इस शेत्र में रहने वाले लोग नियमगिरी पहाडी के चारों और जुटने लगे थे देखते ही देखते हजारों की संख्या में लोग एकत्रित हो गए एक आकड़े के अनुसार लगभग 10,000 महिलाएं वा पुरुष एकत्रित हो चुके थे ये लोग नहीं चाहते थे कि नियमगिरी पहाडी में खनन कारिक किया जाएं इन लोगों ने बुलडोजरों से नियमगिरी को बचाने के लिए एक दूसरे का हाथ पकड़ लिया इस प्रकार 17 किलोमीटर लंबी मानव श्रिंखला बना कर पूरे नियमगिरी पहाडी को घेर लिया प्रदर्शन कारियों के पास जो तक्ति थी उन पर लिखा था वेदान्त वापस जाओ नियमगिरी में खनन बंद करो आईए अब इस घटना के कारणों को समझते हैं सरकार का मानना था कि विकास के लिए इस परियोजना की आवशक्ता थी इस परियोजना में एक मिलि प्रतिवर्ष उत्पादन वाला बॉक्साइट खान कालाहंडी जिले के लंजी गर में 75 मेगावार्ट का बिजली सयंत्र का निर्माण होना था इन सब के लिए 4000 करोड रुपै का निवेश्ट शेत्र में होना था जिससे वहां रोजगार के अवसर बढ़ते हैं दूसरी ओर जिन लोगों ने खनन का विरोध किया था वे लोग नियमगिरी शेत्र के इस्थाने निवासी हैं यह एक जनजाती शेत्र हैं जहां डोंगरिया कोण, डोंगरिया कूत और अन्य जनजातियां लंबे समय से निवास करती हैं नियमगिरी पहाडी का नाम नियम राजा पेनू नामक एक राजा के नाम पर पड़ा है इस शेत्र में रहने वाली जनजातियां आज भी इस पहाडी की पूजा नियम राजा के रूप में करती हैं उनका मानना है कि नियम राजा उनकी रक्षा करता है ये लोग नियम गेरी शुत्र में मिलने वाले वन, वन्यजिव, नदी, जहर्णों, आदि से ही अपनी आजीविका कमाते हैं। इस प्रिकार यहां रहने वाले लोगों के जीवन का आधार नियमगिरी पहाडी और यहां फैली प्राकृतिक संपदा ही है। अगर यहां खनन होता तो इन लोगों को यहां से विस्थापित होना पड़ता और उनकी आजीविका के साधन छिन जाते। जब से सरकार और कंपनी के बीच समझोता हुआ था तभी से ये जनजातिया खनन परियोजना का विरोध कर रही थी। जनजातिये शेत्र में खनन करना पीसा एक्ट जिसके तहर जनजातिये वनान चलों में पंचायतों को कई अधिकार दिये गये थे का उलंगन था। नियमगिरी के जनजातिये लगातार जुलूस प्रदर्शन और वेदान्त कंपनी के प्रवेश का विरोध करते रहें। इस बात के लिए मद्दान करना था कि नियमगिरी में खनन होगा या नहीं। अन्तता सभी ग्राम सभाओं ने एक मत होकर खनन के विरोध में मद्दान किया। इस प्रकार जनजातिये लोगों ने नियमगिरी शेत्र के प्राकृतिक संसाधनों पर अपनी परंपरागत अधिकारों की लड़ाई एक लंबे समय के बाद जीती। 16.1.2 सूचना के अधिकार का संगर्श अभी हमने ओडिशा के जनजातियों के कहानी को समझने का प्रयास किया था। आईए अब हम एक और जनांदोलन के बारे में पढ़ते हैं। मद्धे राजस्थान के जिले अजमेर, भीलवाडा, पाली और राजसमंद सूखा प्रभावित जिले हैं। यहां छोटे किसान और मजदूर जीवन्यापन के लिए सरकार की योजना अकाल राहतकारे और अन्य सरकारी योजनाओ पर निर्भर हैं। इन में से अधिकतर योजनाएं पंचायतों द्वारा चलाई जाती हैं। इन शित्रों में काम के बदले नियूंतम मजदूरी नहीं मिल पाती थी। परशान होकर यहां के मजदूरों द्वारा अपने कारे की नियूंतम मजदूरी की मांग की जाने लगी। कई सरकारी कारेयलों से शिकायत के बाद भी मजदूरों को पूरी मजदूरी नहीं मिली। इस पर मजदूरों ने संगटितों कर आंदोलन करने पर विचार किया। इसके लिए 1 मैं 1990 में मजदूरों ने मजदूर किसान शक्ती संगठन भी बनाया। कुछ समात सेवियों ने इस संगठन का नेत्रत किया। मजदूर किसान शक्ती संगठन ने पूरी मजदूरी के लिए सरकारी दफ्तरों के बाहर कईधर ने दिये, भूखरताल की, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ। मजदूरों को बताया जाता था कि उनके द्वारा काम कम किया गया है, इसलिए मजदूरी भी कम मिलेगी। इस पर संगठन ने तै किया कि एक गाउं के बारा मजदूर अपना कारे पूरी इमानदारी से करेंगे, साथ ही वे अपने कारे की नाप भी खुदी करेंगे, लेकिन ऐसा करने के बाद भी इन मजदूरों को पूरी मजदूरी नहीं मिली। इसके बाद शेत्र के मजदूर और किसानों ने मजदूर किसान शक्ति संगठन के साथ मिलकर आंदोलन किया, एक लंबे समय के बाद केंद सरकार के हस्तक शेप से इन 12 मजदूरों को पूरी मजदूरी मिली। इस सफलता के बाद मजदूरों ने अपने काम और उसके बदले में मिली मजदूरी का रिकार्ड रखना प्रारंब कर दिया सरकार द्वारा मजदूरों के काम और मजदूरी का रिकार्ड जिस रजिस्टर में रखा जाता था उसे मस्टर रोल कहते थे मजदूरों ने मस्टर रोल पर भी ध्यान देना शुरू कर दिया सरकारी रिकॉर्ड से मजदूरों को पता चला कि स्थानी अधिकारियों और सरपंचों द्वारा उतने वेतन का भुक्तान नहीं किया गया जितना की सरकार ने उनके कारे के लिए दिया था कई तरह के ब्रश्टाचार के मामले सामने आए जैसे ऐसे लोगों के नाम से भुक्तान किया गया था जो उस गाओं में पिछले कई वर्षों से नहीं रह रहे थे कुछ सरकारी अधिकारियों के नाम पर भी मजदूरी का भुक्तान किया गया था मजदूरी कम दिन की की गई और भुकतान अधिक दिन का किया गया ऐसे भवन कागजों में बने जो कभी बने ही नहीं थे